Hello everyone, hi, this is Mitali, welcome to evidyarthi.in। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपने next intext question page number 138 पे क्वेश्चन नंबर 2 के साथ। ठीक है, सो देखते हैं सबसे पहले हमारा क्वेश्चन क्या है। Why is the weight of an object on the moon 1/6 its weight on the earth? तो सबसे पहले क्वेश्चन को समझना बहुत जरूरी है और यहाँ पर हमसे क्या पूछा गया है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मून पर है तो उसका वेट हमारे अर्थ पे वही सेम ऑब्जेक्ट अगर रहता है तो दोनों में 1/6 का डिफरेंस क्यों है? यानी कि वेट पे मून पे उस ऑब्जेक्ट का जो वेट है that is 1/6 the weight of that object on the earth. ठीक है, सो बेसिकली हम ये देख सकते हैं अपने क्वेश्चन से कि मून पे वेट हमारा कम है। Now they are asking कि ऐसा क्यों है। ठीक है, सो हमने अपने चैप्टर में पूरा इसका एक डेरिवेशन किया है किस तरीके से हमने मून का वेट, then अर्थ का वेट, उसका रेडियस, मून का रेडियस, सबको कंपेयर करते करते अपने यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation के अकॉर्डिंग हमने इसे फाइंड आउट किया था। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो फॉलो नहीं करा है तो आपको अगेन मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से उसे जरूर देखो और समझो कि किस तरीके से हमने निकाला था कि weight of the moon, weight of an object on the moon is 1/6 the weight of the object on the same object on the earth. ठीक है, तो अब यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है कि ऐसा क्यों है। तो बेसिकली हमें इस क्वेश्चन में अपना पूरा डेरिवेशन की जरूरत नहीं है, सिर्फ हमें आइडिया देना है कि क्या ऐसी वैल्यूज रहती हैं जिसकी वजह से डिफरेंस जो है 1/6 का आता है या फिर इसके रेशियो का आता है। ठीक है, तो एक बार देखते हैं यहाँ से। The mass of the moon is approximately 1/100 times the mass of earth. यानी कि हमारा जो मास है मून का वो कम से कम कितना अप्रोक्सीमेशन है अगर हम उसका हिसाब लगाएं अर्थ के मास से तो that is 1/100 times. ठीक है, एंड इट्स रेडियस is, यानी कि मून का radius is approximately 1/4 times the radius of the earth, यानी कि ये भी उससे काफी छोटा है। और कितना छोटा है अगर इसका भी हमें अनुमान लगाना है तो it's nearly about 1/4 times the radius of the earth. ठीक है, सो एज अ रिजल्ट जब हम इन सब वैल्यूज को कंपेयर करेंगे अपने यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation के सामने, हम दो बॉडीज को कंपेयर करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे, सो हमें क्या मिलता है, when compared to earth the gravitational attraction on the moon is about 1/6। तो अगर हम अर्थ के साथ कंपेयर करते हैं तो इसका जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है हमारे मून का वो कितना है, अर्थ से कम है, और कितना कम है, अबाउट 1/6। ठीक है, चलो अब इसको अगर आपको समझना है ना कि बार बार हम रेशियो में बात कर रहे हैं, फ्रैक्शन में बात कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है, तो आप इसको ऐसे समझो कि सपोज अगर ये मेरे पूरे अर्थ का Gravitation है, ठीक है, ये पूरा एक काफी स्ट्रॉन्ग हमारे अर्थ का Gravitation है, and And if I divide this into 6 parts, तो हम इसे क्या करते हैं, 6 पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। अब उसमें से अगर हमने इसका एक पार्ट ले लिया ना, तो इतना ही है सिर्फ मून का Gravitation. यानी कि आप ये देखो कि पूरे में से एक पार्ट सिर्फ मून का Gravitation है, यानी कि काफी वो छोटा है, काफी कम है हमारे मून पे gravitation as compare to the earth gravitation, ठीक है। सो यहाँ पर इस रिलेशन से हमें यही बताया गया है, मास और रेडियस का कंपैरिजन देखिए कि वो 1/6 कैसे आता है, ठीक है। So thus an object's weight on the moon is 1/6 its weight on the earth. तो अगर हमारे पास सेम ऑब्जेक्ट है, चाहे हम खुद ही क्यों ना हो, तो हमारा वेट जो मून पे होने वाला है that would be 1/6 the weight of us on the earth, ठीक है। सो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया हो। Now moving on with more further questions, stay tuned with us. Up till then, bye.